हेलो फ्रेंड, मैं जी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और दोस्तों आज का सेशन काफ़ी खास होने वाला है। इसके अंदर हम ये देखेंगे कि भाई चार्ट्स के अंदर जो चीज़ें दिखा रही हैं, इट इंडिकेट्स लिटिल बिट कि यहाँ से वापस से एक छोटा बुल फेज जो है, बुल रैली जो है, उसका एक आगाज़ हो सकता है। बट कौन-कौन से क्राइटेरियाज हैं, उन क्राइटेरियाज को ये पार करेगा तो हो सकता है। क्या ये डायरेक्ट यहाँ से ब्रेकआउट करेगा, क्या ये यहाँ से थोड़ा सा नीचे वापस एक करेक्शन लेके फिर वापस से एक बाउंस बैक कर सकता है। दो सिनेरियोज यहाँ पे बैठते हैं, वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा बीटीसी के चार्ट्स के ऊपर। उसके साथ ही जो MarketCap है वो एग्जैक्टली क्या कह रहा है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले ये कहूँगा कि भाई फटाफट वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक देना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करना ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आप लोग से मिस ना हो सके। इसके साथ मैं आपको कहूँगा कि हमारा जो दूसरा नया एक और जो क्रिप्टो चैनल है अनबॉक्सिंग क्रिप्टो, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है और ऊपर आई बटन पे भी आप देख सकते हैं। आपको उसको क्लिक करना है और उस चैनल को सब्सक्राइब करना है। उस चैनल पे एग्जैक्टली क्या होगा, उस चैनल के ऊपर मेरी कोशिश ये रहेगी कि एक फास्ट ट्रैक के अंदर, मतलब कि इंस्टेंटली जो भी इंपॉर्टेंट ऑल्ट कॉइन्स के कॉल्स आ रहे हैं, सिग्नल्स आ रहे हैं कि यहाँ से ये ब्रेकआउट हो रहा है, इसमें प्राइस जा सकता है, छोटे छोटे टाइम फ्रेम में एक लाइव अपडेट आप लोग को मैं वहाँ पे शेयर करूँगा, ठीक है। तो उस चैनल को प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि ऑल्ट कॉइन्स के बहुत सारे जो अपडेट्स हैं वो आपको वहाँ पे मिलेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजीज भी होंगी वहाँ पे। वीडियो ज़्यादा लंबे नहीं होने वाले, शॉर्ट वीडियोज़ होंगे और कह सकते हैं कि एक वहाँ पे बहुत आपको धड़ल्ले से सिग्नल्स मिलना चालू हो जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट, प्रीमियम से भी बेहतर, ठीक है। कॉल्स बहुत सारे आने वाले हैं और हर कॉल के ऊपर आपको खुद भी एक अपनी एनालिसिस डालनी है, चार्ट्स पे देखना है कि चीज़ें सही दिख रही है नहीं दिख रही, अपनी एनालिसिस करनी है और उसके साथ आप उसके अंदर ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। प्रॉफिट भी अच्छा खासा हो सकता है और रिस्क भी ऑफकोर्स हो सकता है, लेकिन रिस्क हम कम से कम रखेंगे by following the risk and management, risk and reward ratio है उसको फॉलो करेंगे तो वो भी आप वीडियो चेक कर लेना ऊपर आई बटन पे क्लिक करके, ठीक है। तो अब फटाफट यहाँ पे मार्केट की बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए टोटल क्रिप्टो मार्केट की अगर हम बात करते हैं और वन डे चार्ट के ऊपर अगर ये आप देख रहे हो जो स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ है, ओके, और ब्रेकआउट होके एक डेली कैंडल जो है वो भी क्लोजिंग ऊपर हुई है और उसके बाद एक और जो कैंडल है वो थोड़ा सा डॉजी बना है बट स्टिल वो ग्रीन है, आपको फोटो में ब्लू दिख रहा होगा। तो ये एक हल्का सा ब्रेकआउट हो चुका है, ओके। और इससे पहले हमने जितनी बार भी देखा था कि यहाँ पे जो ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, ओके, आ, वो कैंडल जो है पूरी तरह से लाइन के ऊपर क्लोज नहीं हुआ था, ठीक है, लाइन को टच करके नीचे आ रहे थे, लाइन को टच करके नीचे आ रहे थे। तो ये जो एक थोड़ा सा ऊपर हुआ है, इस हिसाब से मुझे लग रहा है कि यहाँ से हम थोड़ा बहुत एक प्राइस देख सकते हैं, बशर्ते आपको यहाँ पे स्कैल्पिंग करनी है, ऐसे लोग अगर आप करके चलना है। और राइट नाउ जो टोटल MarketCap है that is near about 1.84 trillion, ये कोशिश करेगा 2 ट्रिलियन के आसपास टच करने की, ठीक है। तो उस हिसाब से मार्केट में आप हल्की फुल्की एक तेजी देख सकते हैं। अब ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ से ये ब्रेकआउट होगा, इसके लिए हम इस चार्ट को थोड़ा सा स्क्वीज़ करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले भी अगर हम MarketCap की चार्ट को देखते हैं और जब जब यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है, कैंडल जो है वो एक करेक्शन फेज से निकल के ऊपर की तरफ क्लोज हुआ है, तो वहाँ से हमने एक थोड़ा सा एक बुलिश फेज देखा है। ओके, आप देख सकते हैं इससे पहले भी जो हुआ था वो अक्टूबर के मंथ में हुआ था और उससे पहले जुलाई के मंथ में हुआ था। ये 2021 की मैं बात कर रहा हूँ और अब 2022 है, तो यहाँ पे ये कैंडल की क्लोजिंग ऊपर हुई है। तो यहाँ से भी अगर ये ब्रेकआउट लेता है तो हम अच्छा खासा एक यहाँ पे एक बुलिश फेज देख सकते हैं। बट अगेन देखिए ये चार्ट्स बता रहे हैं, ठीक है, लेकिन बहुत सारे जो चीज़ें हैं, फंडामेंटल चीज़ें हैं, बहुत यहाँ पे मैटर कर रही है राइट now. जैसे कि आप सिंपल सी बात ले लीजिए, रशिया है, यूक्रेन है, यूएस है, नाटो नेशंस हैं, चाइना है, ठीक है, ये सब बहुत कह सकते हैं कि एकदम गोलमाल वाली स्थिति है, ठीक है, कभी भी कुछ टेंशन आ सकता है। तो ये जो चीज़ें हमें एक ब्रेकआउट दिख रही हैं वो वापस से गायब हो जाएंगे, प्राइस नीचे भी आ सकता है, ठीक है। तो मैं आपको यहीं पे, तो मैं आपको यहाँ पे यही सजेस्ट करूँगा कि अगर हमें चीज़ें थोड़ी सी बुलिश दिख भी रही हैं तो हमें क्या करना है, एसएल तो ऑफकोर्स पकड़ना है, जाने दो पचास सौ डॉलर जाने दो, ठीक है, लेकिन वो पचास सौ डॉलर को हमको हज़ार पाँच हज़ार डॉलर के नुकसान में नहीं करना है। ये सबसे बड़ी गलती होती है जो लोग करते हैं कि ठीक है सौ डॉलर का नुकसान है कोई बात नहीं, मैं रुकता हूँ, ये वापस आ जाएगा। सौ के बाद होता है कि पाँच सौ आ जाता है, फिर बोलते हैं यार पाँच सौ आ गया यार, इतने नुकसान में तो नहीं रुकना चाहिए, थोड़ा बहुत तो रिकवर कर लूँगा तो मैं तीन सौ के आसपास निकल जाऊँगा, लॉस बुक करके दो सौ के आसपास निकल जाऊँगा। अब पाँच सौ जो होता है वो हज़ार चले जाता है, फिर मानसिक स्थिति ऐसी हो जाती है कि भाई अब क्या करना चाहिए, हज़ार तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया, अब इससे बचने के लिए क्या करते हैं हम उसके अंदर और मार्जिन डाल देते हैं, तो वो भी जाता है, मार्जिन भी जाता है, सब जाता है। तो सबसे बेहतर ये रहता है ट्रेडिंग के अंदर कि लॉस बुक करना सीखो। ओके, सौ पचास जो है टू परसेंट थ्री परसेंट आप जो रिस्क फैक्टर पकड़ते हैं उसमें बुक करने की कोशिश करो, ठीक है, उससे प्यार करने की कोशिश करो, मोहब्बत करने की कोशिश करो, ठीक है, कि हाँ यार मैं तो चलो पचास सौ डॉलर पे निकल गया, मेरे पास मौका है, मैं अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकता हूँ। अब ऐसा भी नहीं है कि भाई आप हर एक ट्रेड के अंदर लॉस खाएंगे, ठीक है, चार पाँच में से एक दो में अगर आपको पचास सौ अगर नुकसान होता है या चीज़ें आपके विपरीत चलती हैं, जो आपको चार्ट्स पे दिख रहा है, चार्ट्स पे आपको दिख रहा है कि चीज़ें अच्छी जाएंगी, लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी आती हैं कि चीज़ें अपोजिट चली जाती हैं, तो नो डाउट हर बार ऐसा नहीं होगा, एक या दो मरतबा होगा, लेकिन तीसरे चौथे पाँचवें मरतबा चीज़ें अच्छी जा सकती हैं। ओके, तो यहाँ पे जो आप चार्ट्स देख रहे हैं कि अगर ये यहाँ से जाता है तो अच्छा खासा हम ऊपर की तरफ एक ब्रेकआउट देख सकते हैं। और इससे पहले जो MarketCap को जो एक रेजिस्टेंस मिल सकता है, पहले टू ट्रिलियन के आसपास से मिलेगा, क्योंकि पहले वहाँ पे एक सपोर्ट रेजिस्टेंस पहले से एक्ट कर चुका है और अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो वापस से 2.5 ट्रिलियन के आसपास इसको एक ब्रेक मिल सकता है। तो आपको चार्ट देख रहे हो बीटीसी का, तो टोटल MarketCap के चार्ट को भी देखो कि कहाँ कहाँ आपको एक रुकावट मिल सकती है, ठीक है। तो this is all about total MarketCap. अब हम बीटीसी के चार्ट पे चलते हैं और चीज़ों को देखते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं बीटीसी का मैंने आपको डेली चार्ट का यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट दिखाया है और राइट now जो प्राइस चल रही है forty one thousand seven forty seven के आसपास चल रहा है। और लास्ट वीडियो के अंदर भी मैंने आप लोगों को क्लियर कट कहा था, इफ़ यू रिमेंबर, कि यहाँ से जो ब्रेकआउट आ रहा है इसको पहली रुकावट पे कहाँ मिलेगी, forty one thousand seven hundred के आसपास, और उसकी जो दूसरी रुकावट होगी forty two thousand seven hundred के आसपास। Forty two thousand near about four hundred के आसपास गया था और उसके बाद से यहाँ पे एक नीचे ड्रॉप आया, ठीक है। तो इस लेवल को जब हमें पता रहता है तो हम एक क्विक स्कैल्पिंग शॉट वगैरह भी यहाँ पे कर सकते हैं। अब मोटा मोटा बात करते हैं कि क्या हो सकता है। देखिए 2022 हमने पूरा देखा है कि मार्केट में ज़्यादातर गिरावट हुई है, थोड़ा बहुत ऊपर आया है, चौपी जोन्स काफ़ी क्रिएट हुए हैं और साइड वेव चला है। उसके बाद अनसर्टेनिटी काफ़ी रही है कि ये साइड वेव्स ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। ये पूरा एक कह सकते हैं कि कश्मकश बनी हुई है। ओके, अब यहाँ पे क्या करना चाहिए, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि forty two thousand seven hundred भी अगर ये तोड़ता है, अगेन मेजर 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 जो एक रेजिस्टेंस इसको है that is near about between forty four thousand से लेके फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास, या कह सकते हैं एक सेफ जोन फोर्टी सिक्स थाउजेंड पकड़ते हैं हम, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट साइन है। इसको अगर ब्रेक करता है देन पचास के आसपास, ठीक है। तो अब हम वहाँ तक की बात नहीं करेंगे, पहले हम एक क्लोज लेवल्स पे बात करते हैं कि हमारा फोर्टी सिक्स के आसपास एक रेजिस्टेंस रहेगा, उससे पहले forty two thousand seven hundred के आसपास, ठीक है। अब यहाँ से दो सिनेरियोज बैठती हैं बीटीसी के अंदर। देखिए अगर हम चार्ट्स को यहाँ पे देखते हैं तो फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास ये मोटा मोटा रेजिस्टेंस है। पहली चीज़, या तो भाई बीटीसी यहाँ से एक सीधी ब्रेकआउट लेगा अच्छा खासा, ठीक है, मतलब अभी जो इसकी एक अप मूव चल रही है इसको बरकरार रखेगा और एक एक रेजिस्टेंस को तोड़ते तोड़ते ही अच्छा खासा ऊपर जाएगा, पचास पचपन के आसपास ये मार सकता है बेस्ड ऑन प्रीवियस रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ पे रुकावट मिली है। हम यहाँ तक ही इसकी स्टडी करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं देखेंगे। दूसरी चीज़ अब यहाँ पे ये हो सकती है कि प्राइस ऊपर जा रहा है, forty two seven thousand, forty two thousand seven hundred को भी तोड़ता है, मन में एक इच्छा आती है, मन में लड्डू फूटते हैं कि अब ये और अच्छा खासा ऊपर जाएगा, बट हमें पता है कि forty five thousand, forty six thousand के आसपास भी इसको एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिलने वाला है। ओके, तो ये वहाँ तक भी जाके एक नीचे वापस आ सकता है, करेक्शन ले सकता है, और करेक्शन जो लेवल होगा इसका वापस से थर्टी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास होगा और फिर वहाँ से ये एक ऊपर की तरफ रैली ले सकता है। तो दो सिनेरियो होते हैं, डायरेक्ट ब्रेकआउट और थोड़ा ऊपर जाके करेक्शन लेगा और फिर ब्रेकआउट। अब यहाँ पे चीज़ें पॉजिटिव इसलिए भी लग रही हैं क्योंकि अगर हम डेली चार्ट के अंदर प्रीवियस जो दो डिप्स देखते हैं तो वो एक हायर लोस बने हुए हैं। यानी कि अगर मैं बात करता हूँ तेईस जनवरी की बात करता हूँ तब thirty two thousand five hundred के आसपास गया था, और उसके बाद से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फेब की बात करते हैं जब रशिया यूक्रेन का स्टार्ट हुआ था तब thirty four thousand three forty five, यानी कि प्रीवियस लो से ये हायर लो बना है। और अगर वापस से ये आता है तो इस बार हम thirty five thousand, thirty six thousand के आसपास एक नीचे बॉटम में देख सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे इथेरियम की बात करते हैं और उसको हम थोड़ा सा बीटीसी के पेयर में देखेंगे, क्योंकि किसी भी चीज़ को अब अगर हम बीटीसी के पेयर में देखते हैं तो हमें एक ये अंदेशा मिलता है रिस्क फैक्टर क्या चल रहा है, क्या जो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं they are taking risk okay against BTC, क्योंकि वो बीटीसी पेयर में देख रहे हैं और इस वजह से क्या ऑल्ट्स के अंदर एक रैली आ सकती है वो हमें देखना है। तो इथेरियम और बीटीसी का पेयर पकड़ते हैं। इथेरियम को अगर लगता है हमें कि यहाँ से ये अच्छा खासा ऊपर जाएगा तो जो ऑल्ट्स हैं वो भी अच्छा खासा ऊपर जाएंगे। अब इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझते हैं। अगर आप यहाँ पे बीटीसी और इथेरियम का चार्ट देखोगे तो ये जो चार्ट है मैंने थ्री डे का चार्ट ओपन किया है और यहाँ पे आ, एक ऊपर वाली लाइन है उसको हिट कर रहा है, रेस्पॉन्स कर रहा है, नीचे वाली लाइन है उसको हिट कर रहा है, रेस्पॉन्स कर रहा है और हमने एक डायगोनल लाइन जो ड्रॉ की है वहाँ से यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है इसका, ठीक है। तो दिस इज़ ए एक पॉजिटिव साइन है कि यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है। अब इसका वापस से एक नेक्स्ट मूव जो है वो ऊपर की तरफ जा सकता है। Ethereum in pair of BTC की मैं बात कर रहा हूँ। करंट प्राइस चल रहा है zero point zero seven zero five four eight और यहाँ से ब्रेकआउट लेके हम इसको अच्छा खासा एक ऊपर देख सकते हैं। लमसम मैं एक चैनल के ऊपर वाली लाइन को तो नहीं पकड़ूंगा, मैं प्रीवियस हाई को ही पकड़ूंगा for a safer zone, that is zero point zero eight seven के आसपास। ओके, अब इसका ऑल्ट्स के ऊपर क्या हो सकता है, देखिए वी ऑल नो कि इथेरियम जो वो एक दूसरा एसेट है जिसके ऊपर लोग थोड़ा ज़्यादा फोकस करते हैं, अ, क्योंकि इसके जो ब्लॉकचेन है उसके ऊपर बहुत सारे और भी ऑल्ट कॉइन्स वगैरह हैं। ओके, तो इन शॉर्ट अगर इथेरियम जो है बीटीसी के अगेंस्ट अच्छी खासी एक गेन दिखाता है, इसका मतलब है लोग जो हैं इथेरियम के पीछे जा रहे हैं और उसके साथ ही जो ऑल्ट कॉइन्स हैं उसके अंदर आपको हमको एक अच्छा खासा मूव देखने को मिलेगा। तो guys this is all about total market cap, क्या है क्या नहीं है, पॉजिटिव क्या चीज़ है वो आपको बताई मैंने। बीटीसी के बारे में पता है कि कौन कौन से रेजिस्टेंस हो सकते हैं, अ, दो तरीके से ब्रेकआउट कर सकता है, डायरेक्ट कर सकता है या थोड़ा नीचे आके फिर वापस ऊपर जा सकता है। उसके साथ हमने इथेरियम की यहाँ पे एनालिसिस की है और यहाँ पे अगर ये ब्रेकआउट होता है तो ऑल्ट्स के अंदर हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगेन हमें चीज़ें बुलिश दिख रही हैं but we have to follow stop loss का जो रूल है हमें वो फॉलो करना है। दो या तीन परसेंट से ज़्यादा रिस्क नहीं पकड़ना है अपने टोटल एसेट वैल्यू जो है उसको। अगर आपको नहीं पता है किस तरह से करना है, कैलकुलेट करना है, तो risk and reward, risk management वाली जो मेरी वीडियो है प्लीज़ उसको अच्छे से देख लीजिए, आपको क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा। ओके, तो पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे कोशिश करना स्कैल्पिंग करने की, ओके, बड़े ट्रेड लेने की कोशिश मत करना, ओके, और लेवरेज ऑफ कोर्स यहाँ पे कम रखना, ओके, क्योंकि totally depends upon Russia, Ukraine, ये सब में क्या हो रहा है, ओके। और देखिए अगर हम थोड़ी सी ग्लोबल कंडीशंस की बात करते हैं तो अब चारों तरफ से जो हो रहा है वो रशिया के ऊपर थोड़ा सा एक प्रेशर बन रहा है। रशिया जो है वो हार मानने से रहा, ठीक है, कि भाई अगर मैं बर्बाद हो रहा हूँ तो मैं और भी बहुत कुछ यहाँ पे कर सकता हूँ, ठीक है। ये सारी चिंता वाली बात आ रही है। और ग्लोबली चारों तरफ से उस पर ज़बरदस्त सैंक्शंस लगे हुए हैं, अर्थव्यवस्था पूरी डगमगा गई है। और बाकी अगर हम यूरोपियन नेशंस की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे जो महंगाई है, ठीक है, वो अच्छी खासी बढ़ रही है और उसका धीरे धीरे चारों तरफ असर पड़ने वाला है, ठीक है। ये जब शुरुआत होती है ना कि हाँ ये सैंक्शंस लग गए, ये लग गए, तो आपको उसका इमीडिएट इफेक्ट नहीं दिखेगा कि हाँ अभी सैंक्शंस लगा है तो अभी सब जगह महंगाई बढ़ गई, नहीं, ठीक है। धीरे धीरे जो माल होता है वो ख़त्म होता है और उसके बाद से उसका असर देखने को मिलता है। तो ये वॉर ख़त्म भी हो जाएगा, यूक्रेन बर्बाद हो चुका है, उसको वापस से खड़ा करने के लिए बहुत कुछ लगेगा, उसके पीछे भी बहुत सारी लड़ाइयाँ होंगी, तो वी नेवर नो क्या हो सकता है। तो ट्रेडिंग के अंदर ट्रेंड को पकड़ के और ग्लोबल जो सिनेरियोज हैं उस ट्रेंड को पकड़ के आपको थोड़ा सोच समझ के ट्रेडिंग करना है। इस मार्केट के अंदर right now as on now जो सिचुएशन है, कोई भी यहाँ पे एक्सपर्ट नहीं है, कोई भी कहेगा कि हाँ ऐसा हो जाएगा वो पत्थर की लकीर नहीं है, ठीक है। सब अपने एक एजम्पशंस लगा रहे हैं, मार्केट को देख के थोड़ा बहुत स्पेकुलेट कर रहे हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, ओके। तो आप भी सब चीज़ों को देखिए, सुनिए, परखिए, समझिए और उसके बाद से सोच समझ के मार्केट के अंदर निवेश कीजिए, ठीक है। तो इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर ठोक देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आप लोग से मिस ना हो। और उसके साथ ही हमारा दूसरा जो चैनल है, ठीक है, alt coin special channel unboxing crypto, उसके लिंक वगैरह है, उसको प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए। ऑल्ट कॉइन्स के जो नेक्स्ट कॉल है, नेक्स्ट वीडियो है, वो उसके ऊपर आने वाली है। जितने भी ऑल्ट कॉइन्स है मेरी नज़र में जो ब्रेकआउट हो सकते हैं वो आपको मैं वहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। जल्द मिलेंगे, till then take care and have a great day.